उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव विदेश में ऑपरेशन करने और सर्जरी करने के लिए सीखने गए थे। अब ऐसा क्यों बोल रहे हैं? तो तेजस्वी यादव विदेश घूमकर पटना वापस आते हैं और पटना वापस आते ही कहते हैं कि अभी तो ऑपरेशन करना शुरू नहीं किए हैं, सर्जरी कर देंगे इन लोगों का। इन लोगों का मतलब कि भारतीय जनता पार्टी वालों का। इसके बाद तेजस्वी यादव कहते हैं कि दो चार पत्रकार हैं जो दो चार पत्रकार मिलकर दिन भर बीजेपी का आईटी सेल बनकर बता रहे हैं, दिखा रहे हैं कि कैसे सरकार गिर रही है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। और तेजस्वी यादव बाकायदा कहते हैं कि इन दो चार पत्रकारों के कारण यह पूरा माहौल बना है। अब इसके बाद तेजस्वी यादव एक एक करके लालू प्रसाद यादव के सामने उन तमाम बातों का जवाब देते हैं कि नीतीश कुमार के साथ सरकार चलेगी कि नहीं चलेगी, भारतीय जनता पार्टी उनको पकड़कर जेल भेज देगी, मतलब कि चार्जशीट दाखिल हो चुका है। इन तमाम चीजों पर तेजस्वी यादव पटना आते ही गरजते हैं और आगे आपको हम इसी बारे में बताएंगे कि तेजस्वी ने क्या कुछ कहा। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे बड़ी बात, तेजस्वी यादव दो चार पत्रकारों का जिक्र करते हैं, कहते हैं कि दो चार पत्रकार हैं बिहार में जो इस तरह का माहौल बना रहे हैं कि आरजेडी और जेडीयू में ठीक कुछ नहीं है, महागठबंधन में कुछ ठीक नहीं चल रहा है। और तेजस्वी कहते हैं कि सब कुछ ठीक है, नीतीश कुमार नेता है, उनके नेतृत्व में सरकार चलेगी। और इसके बाद तेजस्वी यादव कहते हैं कि अभी तो हम लोगों ने ऑपरेशन शुरू ही नहीं किया है, बल्कि अभी तो हम लोग एकजुट हो रहे हैं। जब एकजुट हो जाएंगे और सर्जरी करना शुरू करेंगे तब यह सब फेंका जाएंगे और कहां फेंकाएंगे पता ही नहीं चलेगा। वो भी भारतीय जनता पार्टी को कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के लोग जो हैं वो कंफ्यूजन क्रिएट करवा रहे हैं, जानबूझकर एक माहौल बना रहे हैं कि महागठबंधन की सरकार गिर जाए। और तेजस्वी कहते हैं कि कुछ पत्रकार तो महागठबंधन की सरकार बनने के बाद से ही चाहते हैं कि सरकार गिर जाए। तेजस्वी यादव जब बोलते हैं तो उनके बोलने के भाव से पता लगता है कि तेजस्वी के कहने का मतलब होता है कि उनके पीछे कुछ पत्रकार लगे हुए हैं, जो पत्रकार चाहते हैं कि उनकी सरकार को गिराया जाए, उनकी सरकार के बारे में ऐसा दिखाया जाए जिसके कारण महागठबंधन टूट जाए।
अब तेजस्वी यादव इसके बाद आगे क्या कहते हैं, तो तेजस्वी यादव कहते हैं कि सर्जरी करके इन लोगों को फेंक देंगे। वो कहते हैं कि केवल मेरा इमेज खराब करने के लिए मेरे ऊपर चार्जशीट दायर किया गया। वो कहते हैं कि केवल और केवल फर्जी मामला दर्ज करके जिस केस में कोई दम नहीं है उस केस में हमारा नाम लिखा गया, जिससे कि मीडिया में टीआरपी मिले, टीआरपी के नाम पर हमारा खबर चले, हमारा खबर चले तो हमारा इमेज बिगड़े। और भारतीय जनता पार्टी इतना ही करना चाहती है और सिर्फ इसी कारण से हमारा नाम चार्जशीट में डाल दिया गया। फिलहाल अब तेजस्वी यादव बिहार वापस आ चुके हैं। जो तमाम खबरें चल रही थी कि नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के बीच सब कुछ ठीक नहीं है, तो अब तेजस्वी के वापस आने के बाद एक दो दिन में सब कुछ पता चल जाएगा कि तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार के बीच क्या सब कुछ ठीक है या नहीं है। विधानसभा के अंदर पता चल जाएगा कि तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार आपस में मिलते हैं, जुलते हैं, उस गर्मजोशी के साथ बातचीत करते हैं या नहीं करते हैं जैसा कि वो पहले करते थे। और अगर थोड़ी भी गड़बड़ी होती है, अगर खबरों में सच्चाई है, तो नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के बीच जो एक गठबंधन के तहत जो सरकार चल रही है, शायद वो सरकार गिर जाए। बाकी आगे देखते रहिए कि और क्या कुछ खबर और क्या कुछ अपडेट आता है। जो भी नई जानकारी, जो भी और नया अपडेट आएगा, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।